नमस्कार दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मिथुन रासी वाले लोगों के लिए आज का दिन यानि कि 24 मई 2020 का दिन कैसा रहने वाला है तो जानने के लिए वीडियो को आप सुनते रहें लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 24 मई 2020 के पंचांग के वाडे में आज तिथी है दूतिया नक्षत्र है म्रिग सिरा पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है रभी बार आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है पंच बज के 25 मिनट में और सुर्यास्त है साथ बज के 10 मिनट में रितू है ग्रिस्म और आज का दिन काल है 13 घंटे 44 मिनट 49 सेकंड का महिना है जेस्ट और आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 45 मिनट पी अम तक अशुभकाल सुरू होता है 5 बज के 20 मिनट पी अम से 6 बज के 15 मिनट पी अम तक और राहुकाल सुरू होता है 5 बज के 27 मिनट पी अम से 7 बज के 10 मिनट पी अम तक और दिसासूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा टोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें पड़ंतु सबसे पहले इस वीडियो के नीचे जै जै सियाराम कमेंट करने के बाद इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और दोस्तों मीडियो को आप पूरा देखें, एसकीप कहीं भी ना करें, तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहला है आपका पाड़ीवाडिक जीबने दोस्तों पाड़ीवाडिक जीबन के लिहाज से आज का दिन आपके लिए सामानने से बहुत ज्यादा बिहतर रहेगा आज के दिन अपने घर के माहौल को, अपने घर के वाताबरन को आप अच्छा करने का प्रयास करें आज से पहले अगर आपके घर पड़ीवाड में किसी विक्ती के शाथ आपका संबंध खराब हो गया था तो आज के दिन अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें इसके बाद है आपका कामकाज, तो कामकाज के लिहाद से आपका शमय सामाणने से बहुत ज्यादा नीचे रहेगा आज के दिन अगर अपने कामकाज में आप कोई बदलाब करना चाहते हैं तो बदलाब करने से पहले अपने सहकर्मी अपने कर्मचाडियों के साथ आप वारता लाब कर लें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले वक्त में आपका कामकाज बहुत ज्यादा बिहतर हो जाएगा इसके बाद है आपका बैवाहिक जीवन तो आज के दिन अपने जीवन साथी के शाथ अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें अगर आप प्रयास करते हैं तो आपका भग्य आपका पूरा साथ देगा इसके बाद है आपका श्वास्त दोस्तों श्वास्त के लिहाद से भी आपका समय सही रहने वाला है आज के दिन के सुरुआत आप ध्यान और योगा से करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका श्वास्त बहुत जियादा बेहतर होगा इसके बाद है आपका धन संपत्ती तो पैसों के लिहाज से भी आपका समय सही रहेगा आज के दिन अगर आप कहीं भी धन संपत्ती का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के लिहाज से आपका समय आपका पूरा साथ देने वाला है इसके बाद जानते हैं कि आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या है दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यनि की टू इसके बाद बाद करेंगे कि आज के दिन आपके लिए सुभ रंग क्या है आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मैरून इसके बाद बाद करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज मानने के बाद आपका समय बहतर और सांधार होगा दोस्तों उपाई बहुत सामाने है आज के दिन आप गरीब लोगों की सहायता करें पूरे मन से पूरे दिल से पूरे आस्था के साथ आपका समय सांधार हो जाए तो दोस्तों यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हर जगह सेयर कर दें ताकि बांकी लोग भी इसका फाइदा उठा सके तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्य वादू